दोस्तों नमस्कार आप सभी का मेरी शूटूब चैनल इंदी कराओ पे बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आपने भी एपलाई किया है परिवें.डूट जूट इनकी साइट पर एलल, डील, रेनुवल, डुपलिकेट या फिर किसी और लाइसेंस के लिए और फिर बाद में आपने देखा कि भी आपने तो कर दिया गलती से मिश्टेक और अब आप करना चाहते हो अपनी लाइसेंस एपलिकेशन को कैंसल या डिलीट तो आप आए हो सही जागए पर आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप अपनी लाइसेंस एपलिकेशन को किस तरीके सा कैंसल या डिलीट कर सकते हो उसकी कंप्लीट इन्पॉर्मेशन आज की स्वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बहुत से व्यूवर हमारे कमेंट बॉक्स में जो हमारी वीडियो है उसको कमेंट बॉक्स में पूचते हैं कि सर अगर हम अपने license application को cancel कर दे तो क्या हमारी payment वापस आ जाएगी अगर दोस्तों आपने license application की payment भी कर दिया है तो अगर आप cancel करते हो तो आपकी payment refund नहीं होगी पेमेंट से पहले तो आप कैंसिल कर सकते हो उसके बाद तो कोई दिक्कत नहीं है पेमेंट से पहले तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन पेमेंट के बाद कैंसिल करोगी तो दिक्कत हो जाती है कि आपकी पेमेंट इस चली जाएगी पेमेंट रिपंट नहीं होगी और अगर आपने payment नहीं की तो उससे पहले आप cancel कर सकते हो और फिर apply कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है इसमें बात करें special case की learner license की तो उसमें दोस्तों यह है कि आप payment से पहले correction कर सकते हो उसमें जो भी details आपकी गलत enter हो गई उसमें payment से पहले आप correction कर सकते हो उसका मैं process बता दूँगा कि आप अपने learner license में payment से पहले correction कैसे कर सकते हैं इसके regarding वैसे मैंने पहले वीडियो बना रखे लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो बता दूँगा कि आप अपने learner license में किस तरह किस correction कर सकते हैं लेकिन correction आप तभी कर सकते हैं ये पेमेंट से पहले अगर आपने पेमेंट करती है और उसके बाद आप क्या कीजिएगा सबसे अच्छा ये रहेगा कि आप supporting document के साथ आप appointment कर दीजिए आप अपने rt widget कीजिएगा अपनी application के साथ अपने supporting document के साथ पीस receipt appointment के साथ और वहाँ पे बोल दीजिएगा कि सर ऐसे ऐसे गलती से ये इसमें details फिलो गई है इनमें correction कर दीजिए तो वहाँ पे correction कर देंगे अगर वहाँ पे correction नहीं करेंगे तो जब आपका learner license बन जाएगा तब भी correction हो जाएगा एक ll edit entry वाला होता उससे correction हो जाएगा और बाकी की बात करें अगर आपकी dl application dl application में तो ll application वाली details आती है बात करते है renewal duplicate address change application के बारे में अगर इनमें कुछ correction करना चाहते हो कुछ गलती से आपने details फिल कर दी है उसमें correction करना चाहते है और आपने payment भी कर दी है तो अपने RTO में concern कीजिए वह correction वहाँ पर हो जाएगा जहां तक है अगर दोस्तों आपने payment नहीं किया अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं पहले cancel कर दीजिए कोई दिक्कत नहीं अगर payment कर दी तो भी या तुम्हें risk तो लेना पड़ेगा या तो rt widget कर लीजिए बात कर लीजिए वहाँ पर अगर आप risk लेना चाहते हो तो cancel कर इसा है ठीक है तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं कापी टाइम होगे और इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए दोस्तों सब्सक्राइब भी कर दीजिए अपना जीमेल आकाउंट साइनिर करने वाँ सब्सक्राब बटन पर क्लिक कि जो बैल आइकोन में दबा दीजि बहुत वीडियो बनार की देख सकते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं परिवेंस सेवा सब्सक्राइब कि जिए उसके बाद है इसमें ड्राइवंग लाइसेंस रिलेटेट सर्विसेज इस पर क्लिक किजिए उसके बाद आता है इसमें ड्राइवंग लाइसेंस अवला पेस ऊपन हो जाएगा इसमें स्टेट चूज करना है किसे स्टेट में आपने apply किया है वो इसमें डाल देए ठ्यक है स्टेट चूज कर लिए अ उसके बाद ही नें यह ड्राइवंग की जो यूपिशी थोड़े जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छा देखें आप बात करते हैं अब देखो थोड़ा आज की वीडियो लंबे हो जाएगी लेकिन कोई नहीं आपको सही जान करीदू जो आपके आगे भी खाम आईगी बात करते हैं learner license वाले बंदों के लिए दोस्त अगर आपक किया है और उसमें कुछ गलती हो गई है कुछ गलत डिटेल्स फिल हो गई है और अभी तक आपने अगर पेमेंट नहीं किया है तो आप क्या कीजिएगा modify application पर click कीजिएगा उसके बाद apply application edit पर click कीजिएगा यह वाला LL only application edit इस पर click कीजिएगा उसके बाद अपना application number date on पर डाल के proceed कीजिएगा उसके बाद आपके पास confirm करोगी जब आप आगे जाके तो आपका जो mobile number उस पर OTP आएगा वह OTP उसमें डालना है उसके बाद proceed करना है उसके बाद जो भी आपको correction करना है जो भी आपने गलती कर दिये गलत डिटेल फिल कर दिये उसको correct कीजिए उसके बाद submit कीजिए तो update हो जाएगा आपका इलल application में ठीक है अगर आपने भया payment कर दी है तब तो मुस्किल है तब यह application edit नहीं हो सकती आपकी लेकिन हा आप जब अपने ITU widget करो तो उनसे बोलते ना कि सरे ऐसे गलती से details फिल हो गई है गलत entry हो गई है आप इसको correct कर दीजिए तो वहाँ पे correct कर देंगे अगर वहाँ पे भी नहीं करते फिर उसके बाद आपको अपने लल तक wait कर लेना है जब आपका learner license बनके आ जाए उसके बा क्लिक करोगे तो application open हो के आ जाए और जोब आपको correction करना हो correction कीजिएगा उसमें ठीक ना और अब बात करते है रिन्वाल, duplicate, international, address change, name change, license application वालो बंदों के लिए तो दोस्तों आप उससे पहले payment से पहले तो आप कितनी बार cancel कीजिए कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आप apply कर सकते इतनी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर आपने payment कर दी अगर तब आप cancel करोगे तब दिक्कत है दिक्कत क्या है दिक्कत यह है कि आपकी जो payment है वो चली जाएगी, वो cancel हो जाएगी, आपके है आप सोचो की refund हो जाएगी, cancel करने से refund नहीं होगी, ठीक ना? तो उसके लिए आप cancel भी बात कर लेते हैं अगर आप अपनी application को cancel करना साहते हो उसके बारे में तो आप क्या कीजेगा यहाँ पे है apply apply online इस पे click कीजेगा उसके बाद cancel application पे click कीजेगा उसके बाद इसमें application number डाले date of birth डाले उसके बाद submit पर click कीजे जैसे आप submit पर click करोगे इस तरीके से page open होके आजाएगा अब इसमें आपका यहाँ पे application number name date of birth फाद नेप सब वो होगा ठीक न उसके बाद यहाँ से cancel application पर click कर लिजे ठीक है न जैसे cancel application पर click करोगे आप तो इस तरीके से आजाएगा इसमें लिखके कि the application cancellation is non recoverable process and the application will be totally closed and the application can't restore यह कहा रहा है कि अगर आप application को cancel करोगे तर यह recover नहीं होगा all data all the data and documents will become null and avoid if the applicant wants a service fresh application need to be submitted and all the procedure need to be followed again if slot over taken for the application number respective slot either LLDL also will be cancelled and if the anyway then amount will not be refunded इसमें भी कहर रहा है कि अगर आप अपने application को cancel कर दोगे तो जो भी आपने उसमें document upload किये है या फिर appointment लिए आए फिस की विए वो सब वो सब खतम हो जाएंगे और आपकी जो पेमेंट है वो भी refund नहीं मिलेगी ठीए ना इसमें लिखा हुआ है ओड़ी confirm करना चाहते है फिर भी तो proceed for cancel पर क्लिक कीजिए जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपका mobile number है उस पर OTP चला जाएगा उस OTP को इसमें डालिए 6 या 4 डिजिट का होगा और 6 डिजिट का उसको इसमें डालिए इसमें डालिए उसको इसमें डालिए उसको इसमें डालिए उसको सम्मेट पर क्लिक कीजिए जैसे सम्मेट पर क्लिक करोगे यह फाइनल कंफिर्मेशन पूर कैंसलेशन मुं कह रहा है यह वह सब बोल रहा है उसके बाद प्रॉसीड और कैंसल पर क्लिक कीजिए जैसे इस अपर क्लिक कर वे इसमे आएगा अपलिकेशन नंबर ये is successfully cancelled इस तरह के साथ अपनी अपलिकेशन को cancels यह डिलेट कर सकते हो तो उम्मीद आज की वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आज की वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज्यादा ज्यादा और ऐसे ही इंफोर्मेशन पाने के लिए हमारे से यूटूब से जुड़े रही है हम अपने इस चैनल पे हर सटर्डे वीडियो अप्लोड करते हैं लाइसेंस की, पासपोर्ट की, पैन, वोटर, आधहारें से रेलेटिड वीडियो अप्लोड करते हैं मंडे में MS Excel की सीरीज चल रही है ठीक है ना? तो बस आज के लिए इतना ही अगर कुछ भी पूछना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए मैं आपकी सभी कमेंट का ज़रूर रिपलाई करूँ हमां, ठीक है ना? तो बस इतने ही इनफोर्मेशन देनी थी आज की इस वीडियो में और देरे देरे लाइसेंस के और भी वीडियो जो भी है और भी जो टॉपिक बचे हुए है लाइसेंस के सारी वीडियो कम कवर करेंगे बस आज के लिए इतना ही मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में नई इन्फोर्मेशन के साथ तो तक के लिए भाई टेक केर